अक्सर हम देखते हैं ठंडियों में हमारी स्किन बहुत ज़्यादा क्रैक होती है, फटती है और ड्राई हो जाती है। मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने के बाद भी अगेन कुछ समय बाद अगेन से हमारी स्किन जो होती है क्रैक हो जाती है। बहुत कम पानी पीने की वजह से भी स्किन हमारी ड्राई होती है। सो, ठंडियों में भी आपको पानी का भरपूर इस्तेमाल करना चाहिए, सेवन करना चाहिए। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक डीआईवाई Lotion, एक मॉइस्चराइज़र प्लस क्रीम, जिसके इस्तेमाल से आप अपनी स्किन को सॉफ्ट बना सकते हैं, स्मूथ बना सकते हैं और लंबे समय तक ये सॉफ्ट ही बनी रहेंगी। सो, कैसे इस क्रीम को बनाना है, इस मॉइस्चराइज़र को बनाना है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सो गाइस, इसके लिए आपको लेना है एक बोल, इसमें ऐड करना है आपको एलोवेरा जेल। तो आप किसी भी ब्रांड का एलोवेरा जेल ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे लिया है केसर युक्त एलोवेरा जेल, जिसमें कि अपनी एक फ्रेगनेंस भी होती है केसर की। आपको कम से कम चार चम्मच के करीब एलोवेरा जेल लेना है। एलोवेरा जेल हमारी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करता है, स्मूथ करता है, सॉफ्ट बनाता है। इसके अलावा एलोवेरा हमारी स्किन में ग्लोनेस को भी बढ़ाता है और दाग धब्बों को भी दूर करता है। तो चार चम्मच के करीब आपको यहाँ पे एलोवेरा जेल ले लेना है। इसके बाद इसमें ऐड करना है आपको ग्लिसरीन। ग्लिसरीन ठंडियों में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाने वाली चीज़ है, क्योंकि ये आपकी स्किन को नरम बनाती है, त्वचा को सॉफ्ट करती है। ये आपकी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करती है। ये स्किन की लेयर के अंदर जाती है, आपके पोर्स के लिए बहुत अच्छी होती है, या आपकी स्किन को लंबे समय तक सॉफ्ट और सूदन बनाना है तो ग्लिसरीन का इस्तेमाल नींबू के साथ या रोज़ वाटर के साथ किया जाता है। तो आधा चम्मच आपको यहाँ पे ग्लिसरीन लेना है, क्योंकि ये काफ़ी थिक होता है, इसे डाइल्यूट करना ज़रूरी है। तो इसके लिए हम यहाँ पे लेंगे आलमंड ऑयल, यानी कि बादाम का तेल। आप स्वीट आलमंड ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नारियल का तेल भी ले सकते हैं, लेकिन नारियल का तेल ठंडियों में जम जाता है। सो जब ये क्रीम बन के रेडी होगी, ये जम जाएगी, तो इसका उतना फ़ायदा हमें नहीं मिलेगा जो कि एक मॉइस्चराइज़र क्रीम का हमें मिलता है। सो आप यहाँ पे बादाम का तेल डालेंगे, जिसमें कि विटामिन ई की भरपूर मात्रा होती है, जो कि हमारे दाग धब्बों से लेकर स्किन की चमक को बहुत ही ज़्यादा बेहतर करता है। इसके बाद आपको यहाँ पे ऐड करने हैं ईवियन 400 कैप्सूल्स। मैं यहाँ पे ऐड करी हूँ ये वाले कैप्सूल्स। अगर आपके पास ये वाले कैप्सूल नहीं है तो आप ग्रीन वाला ईवियन 400 जो कैप्सूल आता है वो भी ऐड कर सकते हैं। ये जो कैप्सूल है इसमें जो सीरम होता है वो हमारे स्किन की ग्लोनेस को इन्हेंस करता है। इसको जब भी आप इस्तेमाल करेंगे तो आपके स्किन में एक चमक देखने को मिलेगी। सो, यहाँ पे दो से तीन आपको विटामिन ई के कैप्सूल ऐड कर देने हैं।
एंड इसके बाद आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है। इसे आपको तब तक चलाते रहना है जब तक कि ये बिल्कुल एक मॉइस्चराइज़र क्रीम के बेस में कन्वर्ट ना हो जाए। तो इसे अच्छे से मिक्स करना ज़रूरी है ताकि जो ऑयल है, ग्लिसरीन है, वो सभी अच्छे से मिक्सअप हो जाए एंड इसका कलर एंड टेक्सचर भी चेंज होने लगेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी ये प्रॉपर तरीके से मिक्सअप नहीं हुआ है। जैसे जैसे ये मिक्सअप होता जाएगा अच्छे से, वैसे ही इसकी कंसिस्टेंसी भी चेंज होगी एंड कलर भी चेंज होगा। ये DIY lotion plus moisturiser plus cream आप अपने घर में बना करके पूरे ठंडियों में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है, ये आपकी स्किन को हील करता है, ये आपकी स्किन को की ग्लोइंग को भी बढ़ा बढ़ाता है, सुंदरता को निखारता है, स्किन को सॉफ्ट एंड स्मूथ बनाता है, जो कि ठंडियों में अक्सर हमारी स्किन ड्राई होने लगती है, क्रैकी हो जाती है या फटने लग जाती है। आपने देखा होगा कि नॉर्मल जो स्किन रहती है वो अचानक से थोड़ा सा उसमें दरदरापन आ जाता है या फिर ऐसा लगता है बहुत छोटे-छोटे से दाने हो गए हैं, तो ये अचानक से हो जाते हैं। तो इसके इस्तेमाल से ये चीज़ें अपने आप ख़त्म हो जाएंगी। सो गाइस, आप देख सकते हैं ये पूरी तरीके से कन्वर्ट हो गया है एक क्रीम में। सो अब आपको क्या करना है, इसे किसी भी छोटे से कंटेनर में या फिर आपके पास कोई क्रीम का खाली बॉक्स रखा है उसको अच्छे से पहले साफ़ कर लेंगे गर्म पानी से, साफ़ सुथरा करके, सुखा करके, उसके बाद आपको इस क्रीम को इसमें ऐड कर देना है। जिस तरीके से मैंने ये क्रीम का एक बॉक्स रखा हुआ है और इसे अच्छे से क्लीन कर लिया है, साफ़ कर लिया है और इसी में आ, मैं इस क्रीम को इसमें ट्रांसफ़र कर दूंगी। जब भी हम ट्रांसपेरेंट ग्लास या प्लास्टिक के बॉक्स में या कंटेनर में किसी भी चीज़ को रखते हैं तो उसकी जो शेल्फ़ लाइफ होती है वो बढ़ जाती है। अगर आप ऐसे किसी बॉक्स में रखेंगे, कंटेनर में रखेंगे तो आपकी जो चीज़ें हैं वो जल्दी ख़राब नहीं होंगी। सो आपको इसमें ट्रांसफ़र कर देना है। सो गाइस, मैंने यहाँ पे पूरी क्रीम को इसमें डाल दिया है और आप देख सकते हैं इसका कलर, इसका टेक्सचर, इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। इसे जब आप इस्तेमाल करेंगे अपने चेहरे पे, अपने हाथों में, अपने पैरों में, पूरी बॉडी में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि ये मॉइस्चराइज़र प्लस क्रीम है। तो इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं कितना स्मूथ है। बस आपको इसे अपने हैंड में या फिर अपने फेस में इस तरीके से लगाना है, रब करना है। बहुत ईजिली ये आपकी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाएगा, बहुत ही तेज़ी से आपकी स्किन को सॉफ्ट बना देगा और अंदर से हील करेगा। आप देख सकते हैं मैंने इसे हैंड में लगाया और आप देख सकते हैं कितनी जल्दी ये एब्जॉर्ब हो गई मेरी स्किन में ये क्रीम और हाथों की चमक भी बढ़ गई है, बिल्कुल स्किन की चमक भी बढ़ जाएगी।
इसके इस्तेमाल से किसी भी तरह की टैनिंग नहीं होगी आपकी बॉडी में, जो कि धूप में ज़्यादा बैठने की वजह से ठंडियों में हो जाती है, उस तरह की भी टैनिंग नहीं होगी। सो गाइज़ आप इसको बनाइए, इस्तेमाल कीजिए, अपने फीडबैक में साथ शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। एवरी डे आप इस क्रीम को अप्लाई कर सकते हैं अपनी पूरी बॉडी में। सो, उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो प्लीज़ इसे एक छोटा सा लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए फिर से मिलते हैं एक और न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।